लाइव स्टेज में जाके सबके सामने कह दिया कि आपका ये जो फ़ोन ये Redmi Note 5 Pro से 54% फास्टर होगा, साथ ही ये फ़ोन आपका 30% जल्दी चार्ज हो जाएगा Redmi Note 5 के मुकाबले में। ऐसे कुछ सीन करा है आज जहाँ पे फ्लिपकार्ट और asus ने मिलके, जिसको देख के मच गया यहाँ पे बवाल। सब देख रहे हैं कि भैया क्या हो गया है धमाल। स्वामी वाले सोच रहे हैं भैया हमारे क्या होगा हाल, यहाँ पे तो हो जाएगा asus वाला माला माल। अच्छा था ना। तो चलिए जानते हैं आज इस फ़ोन के बारे में, जो कि है यहाँ पे asus का zenfone Max Pro। क्या खास है इस फ़ोन में, क्या यहाँ पे इस बार asus ने आपको ऑफर करा है और ये फ़ोन आपके Redmi Note 5 Pro को किस तरीके से किल करेगा। तो राम राम दोस्तों, welcome to tech talk jockey. सबसे पहले तो मैं आप सभी से हाथ जोड़ के माफ़ी मांगना चाहता हूं, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है आप लोगों को मेरी कुछ बातें अच्छी न लगे, क्योंकि यहाँ पे आप लोग यूज़ कर रहे हो Redmi का Note 5 Pro। अब ऐसे में जो asus का ZenFone Max Pro आया है ये Redmi Note 5 Pro को पूरी तरह से किल कर सकता है। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। अब मेरा काम है यहाँ पे आप सभी तक सही अपडेट पहुँचाना, सही न्यूज़ पहुँचाना, तो मैं अपना काम यहाँ पे भली भांति करूँगा। और इसीलिए हम जान लेते हैं यहाँ पे ASUS ZenFone Max Pro के बारे में कि क्या इसमें खास है। तो सबसे पहले यहाँ पे शुरुआत करते हैं इस फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी से। बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो बैक में आपको यहाँ पे मेटल देखने को मिल जाएगा, यानी कि मेटल की बॉडी मिलेगी। जिस तरह से आपको Redmi Note 5 Pro में देखने को मिलता है, ऊपर और नीचे जो एंटीना बैंड है वो यहाँ पे प्लास्टिक के बनाए गए हैं, सेम Redmi Note 5 Pro की तरह। बैक साइड से अगर आप दोनों फोन का लुक देखते हो तो दोनों फोन यहाँ पे दिखने में लगभग लगभग एक जैसे ही आपको देखने को मिलेंगे। अगर हम आते हैं इस फोन के फ्रंट में, तो फ्रंट में आपको मिल जाती है 5.99 इंच की डिस्प्ले, जो कि यहाँ पे 18:9 एस्पेक्ट के साथ में आएगी। फुल HD plus display होगी, साथ ही यहाँ पे आपको 2.5D curve glass मिल जाएगा। अब यहाँ पे asus कहता है कि ये जो डिस्प्ले है ये यहाँ पे इसका जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है ये यहाँ पे आपको मिलेगा 1500:1 का, यानी कि जो अदर ब्रांड होते हैं, अदर फोन होते हैं, वहाँ पे आपको 1000:1 या फिर 1200:1 का मिलता है। तो यहाँ पे आपको जो कलर है वो काफ़ी सैचुरेट आपको दिखेंगे, काफ़ी नेचुरल कलर आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। साथ ही यहाँ पे asus कहता है कि भैया इस फोन की जो ब्राइटनेस है डिस्प्ले की वो भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो देख लेते हैं जब ये फ़ोन मार्केट में लॉन्च होता है तो किस तरह से डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है। लेकिन इस फ़ोन में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का सपोर्ट नहीं मिलता है, जो कि होना चाहिए था। इस फोन का अगर हम मस्तिष्क की बात करते हैं, यानी कि इस फोन का जो प्रोसेसर है वो यहाँ पे Qualcomm Snapdragon का 636 प्रोसेसर, जिसके बारे में आप सभी लोग जानते हो। ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, क्रायो कोर यहाँ पे यूज की गई है, 1.8 गीगाहर्ट्ज़ तक इसे क्लॉक किया गया है। अडिनो का 509 GPU यहाँ पे यूज किया गया है, यानी कि परफॉर्मेंस आपकी बहुत ही कमाल यहाँ पे होने वाली है। साथ ही यहाँ पे बात करते हैं इस फोन के रैम वेरिएंट की, तो ये फोन आपका आएगा 3 GB 32 GB, 4 GB 64 GB और 6 GB 64 GB वाला वेरिएंट भी जल्दी ही यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इस फोन के अदर फीचर की बात करते हैं, जो कि यहाँ पे camera यहाँ पे इस फोन की एक और हाईलाइट है। यहाँ पे camera आपको रियर में मिलता है डुअल camera, जो कि यहाँ पे है 13 + 5 मेगापिक्सल का।
यहाँ पे जो 13 मेगापिक्सल वाला camera है ये यहाँ पे आता है f2.2 के अपर्चर के साथ में, सेम जिस तरह से Redmi Note 5 Pro में देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे जो पिक्सल साइज है वो है यहाँ पे 1.12 माइक्रोन के। यहाँ पे जो 5 मेगापिक्सल का camera है बैक साइड में, जो कि आपकी इमेज को बोके इफेक्ट देने में आपकी हेल्प करता है। यहाँ पे asus ने इस फोन की कुछ इमेज भी यहाँ पे आपको दिखाई है, यानी कि किस तरह से आपकी जो इमेज होती है यहाँ पे रियर कैमरे से आपको देखने को मिलेगी, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और अगर आप इन इमेज को, सारी इमेज को देखना चाहते हो, डिटेलिंग में जानना चाहते हो, तो आपको जो इन इमेज का जो लिंक है वो मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ये इमेज जो है asus ने खुद यहाँ पर लॉन्च की है ताकि आप लोग यहाँ पे देख सको। साथ ही यहाँ पे asus ने ये भी कहा है कि आने वाले टाइम पे इमेज आपको इससे भी अच्छी मिलेगी, यानी कि जो OTA update आएगा उससे जो आपका camera है वो और भी इंप्रूव यहाँ पे हो जाएगा। साथ ही अगर हम आते हैं इस फोन के फ्रंट में, तो फ्रंट में आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का camera, जो कि अगेन यहाँ पे आता है f2.2 के अपर्चर के साथ में। फ्रंट में आपको यहाँ पे LED flash मिल जाती है। अब यहाँ पे आते हैं इस फोन के जो सबसे हाईलाइट फीचर है, जो सबसे कमाल का फीचर है, जो कि सबकी हिला के रख देने वाला है, वो है इस फोन की बैटरी। बैटरी यहाँ पे इस फोन के अंदर 5000 mAh की, जी हाँ 5000 mAh की बैटरी लगाई गई है। यानी कि इस फोन को आप 2 दिन तक बिल्कुल आराम से निश्चिंत होकर तसल्लीपूर्वक यूज कर सकते हो। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं USB port की, तो आपको यहाँ पे मिलता है USB 2.0, type C आपको नहीं मिलता है। साथ ही यहाँ पे Fast Charging अभी आपको ये फ़ोन सपोर्ट नहीं करता है। मे बी आने वाले टाइम पे आपको जो OTA update मिलेगा उससे आपका जो फ़ोन है वो फास्ट चार्जर का सपोर्ट, यानी कि Fast Charging उस फ़ोन में यहाँ पे सपोर्ट कर दे। इस फ़ोन के एक और हाईलाइट की बात करते हैं जो कि है इस फ़ोन का स्पीकर, इस फ़ोन की साउंड। यहाँ पर आपको सिंगल स्पीकर मिलता है जो कि बॉटम में मिलता है, लेकिन इसके साथ आपको जो स्पीकर है उसकी जो पावर है वो है यहाँ पे 5 मैग्नेट स्पीकर, यानी कि आपके जो बाकी फ़ोन होते हैं वहाँ पे आपको 2 या 3 मैग्नेट का स्पीकर मिलता है, लेकिन यहाँ पे 5 मैग्नेट स्पीकर मिलता है। साथ ही आपको यहाँ पे NXP का सपोर्ट मिल जाता है। NXP की अगर मैं बात करता हूँ तो साउंड के मामले में एक बहुत बड़ा नाम है। अगर इसका सपोर्ट आपको मिलता है तो बेशक सी बात है यार कि आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छी साउंड सुनने को मिलेगी। यहाँ पे asus कहता है कि भैया यहाँ पे आपको लाउड साउंड तो सुनने को मिलेगी, लेकिन साथ ही आपको क्लियर साउंड भी सुनने को मिलेगी, यानी कि जो बेस होता है आपके साउंड का वो भी आपको अच्छे से यहाँ पे सुनने को मिलेगा। साथ ही बॉक्स के अंदर, फ़ोन के बॉक्स के अंदर आपको एक मैक्स बॉक्स मिल जाता है, उसके ऊपर अगर आप अपना फ़ोन लगाते हो तो आपकी जो साउंड है वो थोड़ी सी और एम्पलीफाई यहाँ पे हो जाएगी। इसके बाद बात करते हैं इस फ़ोन के OS की, तो OS यहाँ पे आपको मिलता है एंड्रॉयड का 8.1 ओरियो, यानी कि स्टॉक एंड्रॉयड आपको यहाँ पे मिलता है। यहाँ पे बस आपको कुछ 2-3 एप्लीकेशन मिलती है asus की तरफ से, बाकी सारा आपको क्लीन यहाँ पे एंड्रॉयड मिलता है, जो कि बहुत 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 कमाल की बात है। यहाँ पे भैया asus ने ये भी कहा है कि आपको यहाँ पे एंड्रॉयड P और इसके बाद जो आएगा एंड्रॉयड Q, उसका भी अपडेट आपको इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। इस फ़ोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर तो मिलता है, साथ ही आपको यहाँ पे Face Unlock का फीचर मिल जाएगा OTA update के बाद में। और यहाँ पे आपको जो डेडिकेटेड सिम स्लॉट है वो भी देखने को मिल जाएगी, यानी कि आप 2 सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे जो कमाल की बात है वो ये कि यहाँ पे जो 6 GB और 64 GB वाला वेरिएंट आएगा, यहाँ पर जो बैक camera उसका होगा वो यहाँ पे 13 से बढ़ के 16 मेगापिक्सल का हो जाएगा। फ्रंट में भी आपको जो 8 मेगापिक्सल का camera मिलता है वो भी यहाँ पे 8 से हट के 16 मेगापिक्सल का हो जाएगा, जो कि काफ़ी कमाल की बात है। लेकिन इससे भी कमाल की बात है, या फिर कह लूँ कि सबसे कमाल की बात है, वो है यहाँ पे प्राइसिंग यहाँ पे जो asus ने रखी है वो है सबसे कमाल की, यानी कि यहाँ पे सब कुछ हिला दिया है, गेम यहाँ पे पूरी तरह से चेंज कर दिया है। यहाँ पर जो 3 GB और 32 GB वाला फ़ोन है उसकी जो प्राइसिंग है यहाँ पे वो यहाँ पे 10,999 यानी कि 11,000 के आसपास। 4 GB और 64 GB वाले की यहाँ पे जो प्राइस है वो यहाँ पे 12,999, Redmi Note 5 Pro से 1,000 रुपये कम। 6 GB और 64 GB वाले की जो वेरिएंट की यहाँ पे जो प्राइस है वो यहाँ पे 14,999, Redmi Note 5 Pro से 2,000 रुपये कम। तो इस बार आप सोच सकते हो कि asus और फ्लिपकार्ट यहाँ पे सोच क्या है कि भैया हमने इस फ़ोन को यानी कि asus के zenfone Max Pro को 2018 का बेस्ट सेलिंग स्मार्टफोन बनाना है, Redmi Note 5 Pro को पीछे छोड़ देना है। अब यहाँ पर जो एक बात कही थी कि यहाँ पे आपका जो फ़ोन होगा Max Pro, ये आपका Redmi Note 5 Pro से 54% फास्टर होगा, या फिर 30% जल्दी चार्ज हो जाएगा, हालांकि 5000 mAh की बैटरी है। तो यहाँ पर ये चीज़ें तो एक्चुअल में तभी पता चलेंगी जब ये फ़ोन मार्केट में आएगा, हम सभी के हाथ में आएगा, तब ये बातें एक्चुअल में पता चल जाएंगी। तो ये था आज की वीडियो में। आप मुझे बताओ कि आपकी क्या राय है इस फ़ोन के बारे में, ये फ़ोन बढ़िया है या फिर आपका Redmi Note 5 Pro बढ़िया है, दोनों में से आपको कौन सा फ़ोन बढ़िया लगता है। और अगर आप इस फ़ोन को लेना चाहते हो तो आप लोगे या फिर नहीं लोगे। अगर मैं अभी के हिसाब से कहूँ ऑन the paper जो चीज़ें यहाँ पे asus ने बताई हैं उसके हिसाब से ये फ़ोन बढ़िया है, बेस्ट हो सकता है। बस यहाँ पे जो camera की क्वालिटी है वो यहाँ पे एक्चुअल में देखनी होगी और जो डिस्प्ले है वो भी यहाँ पे एक्चुअल में किस तरह से आपको मिलती है। अगर आप इन सब का रिव्यू अगर देखते हो तो उसके बाद ही अपना डिसीजन यहाँ पे लीजिए। तो आज की वीडियो में यही था। अगर आपको वीडियो काम की लगती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन को, जिससे आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।